Hello students, welcome back to my channel. आइए करते हैं CLASS-10 का एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन क्या कहता है कि हमें एक फिगर गिवन है, इसमें X Y X dash Y दो पैरेलल टेंजेंट्स हैं। उसके बाद O is the centre of the circle, O centre है सर्कल का। देन टेंजेंट, एक अनदर टेंजेंट है ए बी जो यहाँ पर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट सी पर इंटरसेक्ट करती है, और एक्स वाई जो है ए पे इंटरसेक्ट करती है, X dash Y dash B पे इंटरसेक्ट करती है। ठीक है, हमें प्रूव करना है कि A O B equal to 90 degree, means ये जो एंगल बन रहा है ए ओ बी, ये वाला एंगल ये 90 डिग्री का है, ये हमें प्रूव करना है। तो क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में ये आ चुका है। ठीक है, तो आप ध्यान से देखिएगा, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। इसको करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर ओ सी को ज्वाइन कर देंगे। उसके बाद हम इन दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे, देन इधर भी दो ट्रायंगल्स बनेंगे, उनको हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। तो उसके पहले हम लिखते हैं यहाँ पर गिवन कि हमें गिवन क्या है, गिवन है हमें X Y, X dash Y dash and A B are tangents. ये हमें टेंजेंट्स हैं, ये तीनों टेंजेंट्स हैं। O is the centre of the circle and P Q is the diameter. तो ये तीन चीजें हमें गिवन है। Then to prove, to prove हमें क्या करना है, प्रूव हमें करना है कि ए ओ बी जो एंगल बन रहा है ए ओ बी पर वो 90 डिग्री का है। ठीक है, थोड़ी सी हमें कंस्ट्रक्शन करनी है, तो कंस्ट्रक्शन हमें क्या करनी है, ज्वाइन करना है हमें ओ सी को। ठीक है, तो लिख देंगे ज्वाइन ओ सी। चलिए अब सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। आप देखिए सॉल्यूशन जो है वो बहुत ही इजी है, तो प्रूव करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों ट्रायंगल्स को लेंगे, इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। देन हम इन दोनों ट्रायंगल्स को लेंगे और इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे। तो लिखते हैं हम in triangle P O A and A O C, P O A and A O C, ये दो ट्रायंगल है हमारे, इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ओ पी इक्वल हो जाएगा ओ सी के, क्यों होगा, क्योंकि दोनों जो है वो रेडियस है सर्कल के। ठीक है, लिख सकते हैं radii of the same circle. उसके बाद हम लिख सकते हैं O A equal to O A, दोनों क्या है, कॉमन है। थर्ड पॉइंट क्या लिख सकते हैं हम कि ए पी इक्वल होगा ए सी के, क्यों होगा, आपको दिख रहा है ये एक एक्सटर्नल पॉइंट है, यहाँ से जो टेंजेंट जा रही है ए पी और ए सी, ये दोनों की लेंथ क्या होगी, इक्वल होगी। तो लिख सकते हैं Theorem 10.3, आपको पूरी थ्योरम लिखनी है।
चलिए यहाँ से हमें क्या पता चला कि पी ओ ए और ए ओ सी क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। लिखेंगे triangle P O A congruent हो गया ट्रायंगल ए ओ सी के। हमने यहाँ पर ट्रायंगल पी ओ ए को ट्रायंगल ए ओ सी के कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया। अगर ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गए तो इनके यहाँ जो एंगल बन रहा है एंगल नंबर वन, इसको हम नेमिंग दे देते हैं एंगल वन, और ये हो गया हमारा एंगल टू। तो ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो हम लिख सकते हैं एंगल वन इक्वल टू हो जाएगा angle two by C P C T, ठीक है। और ये किस क्राइटेरिया से हमारे कॉन्ग्रुएंट प्रूव हुए थे, बाय एस एस एस, क्योंकि तीनों हमने क्या ली थी, साइड्स ली थी। इसके साथ ही अब हम कर सकते हैं इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट। तो हम लिख सकते हैं सिमिलरली लिख के कर सकते हैं आप, या फिर इन दोनों ट्रायंगल को आप कॉन्ग्रुएंट प्रूव करके दिखा सकते हैं। तो मैं लिखती हूँ in triangle B O Q and triangle B O C, B O Q और बी ओ सी ट्रायंगल में हम बोल सकते हैं कि ओ क्यू इक्वल हो जाएगा ओ सी के, radii of the same circle, ठीक है, और ओ बी इक्वल होगा ओ बी के, कॉमन है दोनों ट्रायंगल्स में। Then B Q equal होगा बी सी के। Theorem 10.3 कहती है हमारी कि जब एक्सटर्नल पॉइंट से कोई दो टेंजेंट्स जा रही हों एक ही पॉइंट से, तो उनकी लेंथ क्या होती है, इक्वल होती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा triangle B O Q congruent हो गया है ट्रायंगल बी ओ सी के, राइट। अब देखो किससे हुआ ये, ये बाय एस एस एस, क्योंकि यहाँ पर हमने तीनों साइड्स ली हैं। Then यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल हो गया, तो इसको मैं नेमिंग दे देती हूँ एंगल थ्री और एंगल फोर, ठीक है। तो एंगल थ्री इक्वल हो गया एंगल फोर के बाय सी पी सी टी। चलिए अब देखो आपको दिख रहा है कि पी ओ क्यू क्या है, एक लाइन है, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं P O Q is a line, और एक लाइन पर जितने सारे एंगल्स बन रहे हैं, जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक बन रहे हैं, तो वो क्या होंगे, 180 डिग्री के होंगे। तो हम लिख सकते हैं angle one plus angle two plus angle three plus angle four equal to क्या होंगे, 180 डिग्री के होंगे, राइट। अब आपको देखो मैंने क्या बोला है कि एंगल वन एंगल टू के इक्वल है, तो मैं एंगल वन को तो एंगल वन लिख रही हूँ, लेकिन मैं एंगल टू को भी तो एंगल वन लिख सकती हूँ, प्लस एंगल थ्री एंगल फोर के इक्वल है, तो एंगल थ्री को हमने एज इट इज रहने दिया और एंगल फोर को भी हमने क्या लिख दिया, एंगल थ्री रहने दिया, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ पर ट्वाइस ऑफ एंगल वन हो गया और यहाँ पर ट्वाइस ऑफ एंगल थ्री हो गया, इक्वल टू 180 डिग्री। देखो angle one plus angle three equal to 180 degree, और यहाँ से ये जो टू है इसके नीचे आ जाएगा, कैंसिल आउट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 90 डिग्री, ठीक है। अब आप देखो एंगल वन प्लस एंगल थ्री कितना हुआ हमारा, 90 डिग्री आया। अब आप देखो यहाँ पर कि एंगल वन और एंगल थ्री मिलकर क्या बना रहे हैं, ए ओ बी बना रहे हैं, जो कि हमें प्रूव करना था कि A O B equal to 90 degree. तो हम लिख सकते हैं angle A O B equal to 90 degree, hence proved.
तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था और एग्जाम में ये बहुत बार आता है, तो आप ध्यान से करिएगा। क्वेश्चन क्लियर हो गया हो तो प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.